आप सभी को मेरी ओर से प्रणाम। शिवलिंग पर जल किस प्रकार से अर्पण करना चाहिए, मेरी माताओं को यह प्रश्न मेरे तक पहुंचा है। पूर्ववत में मैंने एक वीडियो बनाई थी कि शिवलिंग में जल चढ़ाने की विधि, बहुत सारा प्रेम स्नेह आपका प्राप्त हुआ मुझे उस वीडियो पर। यहाँ पर मेरी माताओं ने पूछा कि स्त्रियों को विशेष रूप से शिवलिंग पर जल कैसे अर्पण करना चाहिए। देखिए, वैसे तो शिवलिंग पर जल चढ़ाने की विधि सबके लिए समानतर रूप से एक जैसी ही है, इसमें कोई भिन्नता नहीं है, किंतु विशेषता यदि मेरी माताएं शिवलिंग पर जल अर्पण करें तो कुछ बातों का उनका ध्यान भी रखना चाहिए और जल कैसे अर्पण करना चाहिए शास्त्र विधि अनुसार मैं आपको बताने का प्रयास करता हूं। आप सभी जुड़े हैं सनातन धर्म Girishanand Shastri यूट्यूब चैनल पर। आइए कुछ अच्छा सीखने का प्रयास कर लेते हैं। तो देखिए, आपके सामने यह भगवान महादेव का सुपरिवार विराजमान है। आपके सामने देख सकते हैं यह शिवलिंग की पिंडी विराजमान है। यहाँ पर नंदी जी है, यहाँ पर दक्षिणी में भगवान श्री गणेश जी महाराज है और ये भगवान शिव का विग्रह है। तो यहाँ पर श्री सर्पराज विराजमान है। यहाँ पर सर्वप्रथम बात यह ध्यान में रखनी है कि आपके पास जो जल पात्र हो वो तांबे का हो, बहुत अच्छी बात है, अथवा पीतल का लोटा हो आपके पास, बहुत अच्छी बात है। न होने पर स्टील के लोटे का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। प्रयास कीजिए तांबे और पीतल का लोटा आपके पास हो, बहुत सुंदर है। उसके उपरांत जब भी आपने शिवलिंग पर जल अर्पण करना है, पहले तो आपने यह ध्यान रखना है कि आप बैठेंगे दक्षिण में और आपका मुख होना चाहिए उत्तर की ओर। यह पहली बात आपने ध्यान में रखनी है। और दूसरी बात आपने क्या ध्यान में रखनी है कि आपके पास पीतल अथवा तांबे के लोटे में जल भरा हो, जल में आपने थोड़ी सी दूर्वा जरूर डालनी है और श्वेत चंदन हो तो आपके पास सफेद चंदन आप इसमें डाल दीजिए, अथवा आप इसमें जो लकड़ी से घिसने वाला चंदन होता है वह भी डाल सकते हैं। थोड़े से इसमें चावल डाल दीजिए और काले तिल हो तो काले तिल अवश्य डालिएगा। जितना हो सके जल में कुछ ना कुछ तिल, दुर्वा इत्यादि मिक्स करके ही शिवलिंग पर अर्पण करना चाहिए। अब यहाँ पर तीसरी बात आपने ध्यान में यह रखनी है कि हमको लोटा किस प्रकार से अपने हाथ में पकड़ना चाहिए। यह जल के पात्र को सदैव ध्यान में रखिएगा कि ये तर्जनी और अंगुष्ठा, इन दोनों के प्रयोग से कभी भी शिवलिंग में जल ऐसे अर्पण नहीं करना है, ठीक है। आपने जब भी जल अर्पण करना है तो अंगुष्ठा को, अंगूठे को इस तरह से हटा लेंगे, मतलब तर्जनी के साथ चिपकाकर आपने ऐसे जल नहीं देना है, सटाकर जल नहीं, हटाकर इस तरह से जल देना है, अथवा आप इस तरह से भी शिवलिंग में जल अर्पण कर सकते हो। बस इतना ध्यान रखना है कि आपने तर्जनी के साथ आपका अंगूठा स्पर्श ना हो, क्योंकि यह राक्षसी मुद्रा कहलाती है। शास्त्र का यह नियम है। दूसरा, जब भी आप शिवलिंग में जल अर्पण करेंगे तो सर्वप्रथम आपने जल चढ़ाने का प्रारंभ करना है श्री नंदी जी महाराज से। आपके सामने श्री नंदी जी महाराज विराजमान है। सर्वप्रथम नंदी जी महाराज पर जल अर्पण करना चाहिए। ओम नंदे नमः, ओम नम नंदे नमः, ओम नम नंदे नमः। पांच बार आपने जल अर्पण करना चाहिए नंदी जी महाराज के ऊपर। पांच बार तोड़ तोड़ के, एक दो तीन, चार, पांच, लगातार नहीं, पांच बार तोड़ तोड़ के जल। उसके उपरांत फिर आपने क्या करना है, यदि आप मंदिर में हो, आपके सामने गणेश जी हैं, तो आप गणेश जी में थोड़ा सा जल अर्पण कर दीजिए। और यदि आपके पास मात्र केवल घर में ही शिवलिंग है तो अब आपने यहाँ पर क्या करना है, देखिए सर्वप्रथम आपने इस वाले भाग को लेना है, मेरी माताओं को ध्यान से समझना है। सर्वप्रथम आपने इस बाएं भाग को लेना है, जो आपका लेफ्ट हैंड है, तो यहाँ का जो बायां भाग है, आपने सर्वप्रथम इस बाएं भाग में जो यह अर्घ्या है यहाँ पर, इसके बाएं भाग में जल अर्पण करना है। उसके बाद शिवलिंग के दाहिने हाथ में यहाँ की ओर, उसके बाद मध्य भाग में जल अर्पण करना है। और मध्य भाग में जल अर्पण करते हुए इस तरह से देखिए, जल को घुमाते हुए, लोटे को घुमाते हुए, इस तरह से करते हुए नागराज के ऊपर, नाग देवता के ऊपर, सर्प देवता के ऊपर जल अर्पण करने के बाद उसके उपरांत शिव की जो पिंडी है, पिंड के ऊपर बिल्कुल पतली पतली जलधारा, जलधारा ददाम्यहम, जलधारा शिवप्रिया। तो भगवान महादेव को जलधारा अत्यंत प्रिय है। तो भगवान शिव के ऊपर ओम शिवाय नमः, शिवाय नमः, शिवाय नमः, शिवाय नमः या महामृत्युंजय मंत्र को बोलते हुए जल अर्पण हमको करना चाहिए। बस ध्यान यहाँ पर आपने ये रखना है कि बहुत तेजी से जल आपने अर्पण नहीं करना, बिल्कुल पतली पतली धारा हो, जितनी पतली धारा आप बना सकें, सतत रूप से आपने निरंतर रूप से जलधारा शिव के ऊपर अर्पण करनी है, ना टूटे जलधारा, वो ध्यान में आप रख सकते हैं। जल अर्पण करते समय मंत्र का प्रयोग अवश्य करते रहिएगा। शिवाय नमः अथवा आप ओम शिवाय नमः, शुभम शुभम कुरु कुरु शिवाय नमः, इस तरह से शिवलिंग के ऊपर आप जल अर्पण करें। ठीक है, तो मेरी माताओं यहां से जल अर्पण करना है। यहां जल अर्पण करते हुए यूं घुमाते हुए, यूं घुमाते हुए इस तरह से श्री सर्प देवता के ऊपर जल अर्पण करते हुए अंत में फिर महादेव के ऊपर जल अर्पण करना चाहिए। डायरेक्टली ही शिवलिंग की पिंड के ऊपर जल अर्पण नहीं करना चाहिए। अब कई महापुरुष कहते हैं कि शिवलिंग की इस जो ऊपर वाली पिंडी है इसके ऊपर स्त्रियों को जल अर्पण नहीं करना चाहिए। शास्त्र में ऐसा कहीं पर भी संकेत नहीं आता है। केवल शास्त्र में इतना संकेत आता है कि शिवलिंग के ऊपरी भाग को स्त्रियों को स्नान नहीं करवाना चाहिए हाथों से मलते हुए, केवल जल अर्पण करना चाहिए। दूरे देवा स्पर्शन निर्णय सिंधु में कहा गया कि दूर से ही, ऐसे ऊपर से ही शिवलिंग के ऊपर जल अर्पण करना चाहिए। ठीक है मेरी माताओं, इस तरह से शिवलिंग के ऊपर जल अर्पण करने के उपरांत यदि आपने शिव जी को तिलक लगाना है चंदन का, तो आप क्या करें, सबसे अच्छा नियम रहता है कि एक पुष्प में चंदन लगा के आप शिवलिंग के ऊपर लगा सकते हैं, बिना हाथ स्पर्श किए भी काम बन सकता है। ये अर्घ्या है, ये अर्घ्या माता पार्वती का ही प्रतीक माना जाता है। तो आप इसमें, इसमें पहले यहाँ पर तिलक लगावें, उसके बाद यहाँ पर तिलक लगावें, उसके बाद एक पुष्प में लेते हुए चंदन को आप शिव जी के ऊपर चढ़ावें। शिव को चंदन जब आप अर्पण करें तो अपने हाथों में लगाकर ही शिव को चंदन अर्पण करना चाहिए। ये नहीं कि जिसमें से आपने चंदन घिसा उसी में से शिव को लगा दिया, नहीं, पत्थर जिसमें चंदन घिसते उसमें से चंदन निकालकर अपने हाथ में लगाकर फिर शिवलिंग को आपने चंदन अर्पण करना चाहिए। सबसे पहले आप नंदी जी को लगाइए, गणेश जी को लगाइए, शिव परिवार को लगाने के उपरांत आपने सर्पराज को, उसके उपरांत फिर अंत में महादेव को तिलक अर्पण करना चाहिए। ये छोटी सी प्रक्रिया है, भगवान शिव के ऊपर जल चढ़ाने की। इस प्रकार चंदन इत्यादि अर्पण करने के बाद आपके पास जो बेलपत्र इत्यादि हो, चावल हो अथवा आपके पास काले तिल हो, शिवलिंग के ऊपर की पिंड के भाग के ऊपर चढ़ा दीजिए। इस तरह से आपने बड़ी प्रेम पूर्वक महादेव के ऊपर जलार्पण करना चाहिए। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी माताओं को यह वीडियो अच्छी लगी होगी। आप इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा। तब तक आप सभी को मैं अपनी ओर से वंदन प्रणाम करता हूं। आपका दिन शुभ मंगलमय बना रहे।